हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं एक RBSE board chapter wise PYQ series start करेंगे, जिसमें अपन क्या करेंगे, लास्ट 11 इयर्स के बोले तो 2013 से लेकर 2023 तक के जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आ रखे हैं Chemistry में, वो भी अपन चैप्टर वाइज करेंगे। ठीक है, तो जैसे आज स्टार्ट करेंगे अपन चैप्टर नंबर 1, जिसमें अपन लेने वाले हैं सॉल्यूशन चैप्टर, और लास्ट 11 इयर्स में इसमें जो जो भी क्वेश्चंस आ रखे हैं वो सारे अपन एक एक करके समझेंगे। ठीक है, इससे आपके बोर्ड के एग्जाम पेपर भी क्या हो जाएंगे, प्रिपेयर हो जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपन सबसे पहले 2013 के पेपर से, जिसमें सॉल्यूशन चैप्टर से कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि 5 gram NaOH are dissolved in 500 ml water. 5 gram NaOH जो है वो सॉल्यूट हो गया, तो सॉल्यूट का मास कितना दे रखा है, 5 ग्राम, और 500 ml water में सॉल्यूशन बनाया अपन ने, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना हो गया है, 500 ml हो गया है। कितना हो गया है, 500 ml। अब वो कह रहा है कि मोलेरिटी फाइंड करो। क्या फाइंड करने को कह रहा है कि मोलेरिटी फाइंड करनी है। तो मोलेरिटी निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, मोलेरिटी निकालने का फॉर्मूला होता है mole of solute upon volume of solution. अगर लीटर में हो तो यही, और अगर एमएल में हो तो ऊपर अपन किससे मल्टीप्लाई कराते हैं, 1000 से मल्टीप्लाई कराते हैं। तो सबसे पहले अपन को मोल ऑफ सॉल्यूट निकालने होंगे। मोल निकालने के लिए क्या चाहिए, मास चाहिए सॉल्यूट का और साथ में मोलर मास चाहिए। मास क्वेश्चन में दे रखा है 5 ग्राम, मोलर मास अपन निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे, NaOH, इसमें Na का मास कितना होता है 23, ऑक्सीजन का कितना होता है 16 और हाइड्रोजन का कितना होता है 1। सबको ऐड करेंगे कितना जाएगा 14, तो 40 सॉरी 40 40 ग्राम पर मोल इसका क्या हो जाएगा, मोलर मास। तो मोल की जगह अपन क्या पुट करेंगे, mass upon molar mass into thousand upon five hundred. ठीक है, और जो यूनिट आएगी, यूनिट क्या होगी, मोल पर लीटर। सेकेंड क्वेश्चन जो आया था वो भी एक न्यूमेरिकल था, और क्वेश्चन क्या है कि 0.2 लीटर ऑफ एक्वस सॉल्यूशन, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दे रखा है, कितना दे रखा है, 0.2 लीटर। प्रोटीन कंटेंट 1.26 ग्राम, इसका मतलब मास ऑफ सॉल्यूट दे रखा है, कितना दे रखा है, 1.26 ग्राम दे रखा है। ठीक है, अपनी बुक में जहाँ जहाँ पर भी सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों है, वहाँ सॉल्वेंट के लिए 1 सबस्क्रिप्ट का इस्तेमाल कर रखा है और सॉल्यूट सॉल्यूट के लिए 2। तो अगर मैं लिखता हूँ M1 तो ये हो जाएगा मास ऑफ सॉल्वेंट, और अगर मैं लिखता हूँ M2 तो ये हो जाएगा मास ऑफ सॉल्यूट। ठीक है, अब W अपन इस्तेमाल करेंगे मास के लिए और M इस्तेमाल करेंगे मोलर मास के लिए। तो W2 लिख दिया, जो मास ऑफ सॉल्यूट हो जाएगा कितना हो जाएगा 1.26, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर दे रखा है, कितना दे रखा है 2.57 into ten to power minus three. तो ऑस्मोटिक प्रेशर पाई दे रखा है, पाई की वैल्यू भी लिख दी। टेम्परेचर दे रखा है, ये टेम्परेचर की भी वैल्यू लिख दी अपन ने। अब वो कह रहा है कैलकुलेट मोलर मास, मतलब M2 निकालना है। M निकालना है मतलब मोलर मास, 2 निकालना है मतलब सॉल्यूट का निकालना है। अब देखो क्वेश्चन कहाँ से करेंगे। अगर अपनी बुक में ये टॉपिक पढ़ते हैं तो पाई इक्वल टू एक फॉर्मूला होता है सी आर टी, जहाँ पाई ऑस्मोटिक प्रेशर है और सी कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन कैसे निकालते हैं, मोल अपॉन वॉल्यूम से निकालते हैं। किससे निकालते हैं, मोल अपॉन वॉल्यूम से। और मोल कैसे फाइंड करेंगे, मोल फाइंड करने के लिए ऊपर क्या रखेंगे मास, और नीचे क्या रखेंगे अपन मोलर मास, और वॉल्यूम की जगह वॉल्यूम और आरटी की जगह आरटी। मुझे मोलर मास निकालना है तो मैं M2 का फॉर्मूला निकाल दूंगा। क्या फॉर्मूला हो जाएगा M2 का, W2 R T upon pi V, ठीक है। और यही फॉर्मूला मैंने यहाँ पे नोट कर रखा है। अब इसमें जो जो वैल्यू चाहिए वो सारी वैल्यू अपन क्या करेंगे, पुट कर देंगे। पुट करने के बाद अपना आंसर आ जाएगा 61038, जो कि अप्रॉक्स आंसर हो जाएगा इस वाले क्वेश्चन का, ठीक है। अब लेते हैं अपन बोर्ड 2013 के सप्लीमेंट्री पेपर में कौन से क्वेश्चन आ रखे हैं। तो उसमें क्वेश्चन आया था कि 500 ml solution contain 4 gram of NaOH, calculate molarity. Same question जो अभी 2013 के पेपर में आया, बस रीडिंग चेंज है। मास ऑफ सॉल्यूट 5 की जगह कितना दे दिया, 4 ग्राम दे दिया। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन 500 ml है। तो जैसे अपन ने ऊपर निकाले थे सेम फॉर्मूले में, मोलरिटी के फॉर्मूले में पुट कर देंगे और आंसर आ जाएगा अपना, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है draw the diagram of curve obtained by plotting a graph between vapour pressure and temperature of pure solvent and solution. तो ये वाला ग्राफ आपने देखा होगा किस वाले टॉपिक में, अपने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट और डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट में लगभग ऐसे ही ग्राफ है। दोनों ही ग्राफ किसके बीच में, वेपर प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में। तो ये सॉल्वेंट का दे रखा है और ये किसका दे रखा है, सॉल्यूशन का, ठीक है। ये वेपर प्रेशर है और ये टेम्परेचर है। ये सॉल्वेंट के लिए चेंज दे रखा है और ये सॉल्यूशन के लिए चेंज दे रखा है। और ये वाले जहाँ पर नीचे टच करते हैं, सॉल्वेंट का टच करता है वो सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट, और यहाँ जहाँ टच कर रहा है वो किसका बॉइलिंग पॉइंट है, सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट है। और सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा आएगा, देखो इस वाली स्केल में जैसे जैसे इस तरफ मूव करेंगे ज़्यादा आएगा, इसका मतलब सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है। तो ये वाला graph elevation in boiling point का है, ठीक है।
नेक्स्ट है blood cell collapse when suspended in saline solution. तो देखो एक प्रोसेस होता है ऑस्मोसिस। क्या होता है? ऑस्मोसिस। और ऑस्मोसिस में सॉल्वेंट कहाँ से कहाँ की तरफ जाता है? जहाँ पर ये खुद ज़्यादा है वहाँ से उस तरफ जाएगा जहाँ सॉल्वेंट कम है, या फिर अपन ऐसे भी कह सकते हैं ये उस तरफ मूव करेगा जहाँ कंसंट्रेशन ज़्यादा है, क्योंकि जहाँ कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी वहाँ सॉल्यूट ज़्यादा होगा। क्या ज़्यादा होगा? सॉल्यूट। और सॉल्वेंट क्या होगा? कम, तो उस तरफ मूव करेगा। अब ये कह रहा है कि ब्लड सेल को किस में रखना है? सेलाइन सॉल्यूशन में। तो ये मान लेते हैं अपनी ब्लड सेल है और इसके चारों तरफ अपन क्या मान लेते हैं? सेलाइन सॉल्यूशन मान लेते हैं। तो सेलाइन सॉल्यूशन में सॉल्यूट क्या होगा? ज़्यादा होगा और सॉल्वेंट क्या होगा? कम होगा। तो सॉल्वेंट कम होगा तो ब्लड सेल के अंदर से सॉल्वेंट कहाँ चला जाएगा? बाहर की तरफ चला जाएगा और एक्सो ऑस्मोसिस शो करेगा। क्या शो करेगा? एक्सो ऑस्मोसिस, और इसकी वजह से वो श्रिंक कर जाएगी या कोलैप्स कर जाएगी। तो क्या लिखा हुआ है? Osmotic pressure inside the blood is equivalent 0.9 W by V NaCl aqueous solution. अगर इतना सॉल्यूशन पुट करें बाहर की तरफ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ब्लड सेल के अंदर की कंसंट्रेशन ये होती है। अब इससे ज़्यादा सॉल्यूशन पुट करेंगे जो कि क्वेश्चन कह रहा है, तो वो एक हाइपरटोनिक सॉल्यूशन होगा और उसमें एक्सोऑस्मोसिस सेल शो करेगी, जिससे वाटर बाहर की तरफ जाएगा और सेल क्या हो जाएगी? कोलैप्स हो जाएगी। अब क्वेश्चन लेते हैं अपन बोर्ड एग्जाम के 2014 के। क्वेश्चन है कि what happen to vapour pressure of water of if a tablespoon of sugar is added to it. मतलब अपन को क्या पूछ रहा है कि एक प्योर वाटर है और उसमें अपन शुगर ऐड कर देंगे तो क्या होगा। तो देखो एक कंसेप्ट होता है कि जब किसी सॉल्वेंट में नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया जाता है तो वेपर प्रेशर कम होता है। अब जो शुगर है एक नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट है, तो जैसे ही शुगर को ऐड करेंगे तो वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, कम होगा और इससे बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। अगर ये क्वेश्चन में बॉइलिंग पॉइंट का पूछता तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता, बढ़ता। नेक्स्ट है which colligative property is preferred for the molar mass determination of macromolecule. कौन सी प्रॉपर्टी इस्तेमाल की जाती है? ऑस्मोटिक प्रेशर। एक आपके लिए होमवर्क है, आप ये भी पता करें कि ऑस्मोटिक प्रेशर का ही क्यों इस्तेमाल होता है मैक्रोमोलिक्यूल के मोलर मास डिटर्मिनेशन के लिए। ठीक है, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि क्या है, will elevation in boiling point will be same if 0.1 mole NaCl and 0.1 mole sugar dissolved in 1 litre of water. अभी मैंने आपको क्या बोला कि अगर अपन वाटर के अंदर नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट डालते हैं तो वेपर प्रेशर क्या होता है, डिक्रीज होता है, और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, इंक्रीज होता है। अब क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि क्या पानी में 0.1 मोल NaCl डालूं या 0.1 मोल शुगर डालूं, क्या दोनों ही केस में एलिवेशन सेम होगा या अलग अलग होगा।
तो इसे अपने चैप्टर में सबसे पीछे की तरफ एक एसोसिएशन और डिसोसिएशन का कंसेप्ट दे रखा है, उस कंसेप्ट के हिसाब से ध्यान से सुनना कि बेसिकली एलिवेशन बॉइलिंग पॉइंट एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। कौन सी प्रॉपर्टी है? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, और वो नंबर ऑफ सॉल्यूट पे डिपेंड करती है, ना कि नेचर ऑफ सॉल्यूट पे। तो जब NaCl को अपन पानी में डालेंगे तो वह Na plus और Cl minus बनाना वाला है। इसका मतलब एक के बदले में अंदर जाके कितने हो जाएंगे? दो सॉल्यूट हो जाएंगे। जबकि शुगर को जब डालेंगे तो शुगर तो अंदर जाके डिसोसिएट नहीं होगा, तो जितना डालेंगे उतना का उतना ही रहेगा। तो नंबर किस में ज़्यादा आ रहा है? NaCl में ज़्यादा आ रहा है। किस वजह से? क्योंकि वो डिसोसिएशन शो कर रहा है, और यही वजह है जो भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होगी वो NaCl की ज़्यादा होगी, या एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है तो NaCl के केस में ज़्यादा होगा। तो 0.1 मोल NaCl जो है वो ज़्यादा elevation in boiling point show करेगा compare to 0.1 mole sugar के, ठीक है। नेक्स्ट है, can we separate the component of azeotropic mixture by fractional distillation. तो देखो एजियोट्रॉपिक मिक्सचर वो मिक्सचर होता है जिसमें जैसे मान लो ए और बी है, इन दोनों से मिक्सचर बना रहा हूँ, तो ये एक सर्टेन परसेंटेज पे, सर्टेन कंपोजिशन पे, मतलब इसका एक सर्टेन परसेंटेज लेंगे, इसका एक सर्टेन परसेंटेज लेंगे और उस पर ये एक एजियोट्रॉपिक मिक्सचर बनाएगा, और एजियोट्रॉपिक मिक्सचर पे ये दोनों एक ही टेम्परेचर पर बॉयल होंगे। जबकि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब दो चीज़ें अलग अलग टेम्परेचर पर क्या हो, बॉयल हो। तो so we can't separate component of azeotropic mixture by fractional distillation. Fractional distillation से अलग नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि बोथ कंपोनेंट है same boiling point in azeotropic mixture. या अपन ऐसे भी कह सकते हैं कि जब इसे बॉईल करेंगे तो लिक्विड और गैस के कंपोजिशन में कोई फर्क ही नहीं आएगा। नेक्स्ट अपन लेते हैं बोर्ड एग्जाम 2015 का क्वेश्चन, जिसमें आया था कि मोलेलिटी का फॉर्मूला लिखो। तो मोलेलिटी का फॉर्मूला क्या होता है? ऊपर number of mole of solute, नीचे मास ऑफ सॉल्वेंट पुट करते हैं, वो भी किलोग्राम, ठीक है। अगर ग्राम में पुट करेंगे तो ऊपर अपन किससे मल्टीप्लाई करा, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करा देंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, ऑस्मोटिक प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन दे रखा है और टेम्परेचर दे रखा है और कंसंट्रेशन पता करनी है और आर की वैल्यू भी दे रखी है। आज ही के वीडियो में अपन ने जो 2013 का क्वेश्चन किया था उसमें फॉर्मूला था pi equal to C R T, उसी से ही हो जाएगा। पाई दे रखा है, आर दे रखा है, टी दे रखा है, सी निकालना है। तो pi equal to C R T, तो C equal to pi upon R T. Pi की वैल्यू पुट कर देंगे, आर की वैल्यू पुट कर देंगे, टेम्परेचर की वैल्यू पुट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि टेम्परेचर हमेशा केल्विन में पुट करना है। अगर सेंटीग्रेड में दे रखा होता तो भी उसे अपन केल्विन में पुट करते। नेक्स्ट है बोर्ड एग्जाम 2016 का क्वेश्चन।
Write the formula to calculate mole fraction. Mole fraction निकालने का फॉर्मूला निकालना है। तो मोल फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं? जिस कंपोनेंट के अपन को मोल फ्रैक्शन निकालना है उसका मोल ऊपर रखेंगे, टोटल मोल कहाँ रखेंगे, नीचे रखेंगे। जैसे समझने के लिए मान लेते हैं कि ए और बी दो से मिलकर एक सॉल्यूशन बन रहा है। ए के मोल मान लेते हैं एन ए है और बी के मोल मान लेते हैं एन बी है, और मोल फ्रैक्शन निकालना है ए का। तो मोल फ्रैक्शन को एक्स से डिनोट करते हैं और एक्स ए का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एन ए, इसके मोल ऊपर पुट कर देंगे और टोटल मोल बोले तो N A plus N B नीचे पुट कर देंगे। और अगर एक्स बी निकालना है अपन तो क्या करेंगे, एन बी ऊपर रख देंगे और नीचे क्या रख देंगे, N A plus N B कर देंगे। ठीक है। नेक्स्ट है what will be the value of want of factor of ethanoic acid in benzene. देखो वांट ऑफ फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, ऊपर अपन रखते हैं number of molecules after association and dissociation और नीचे रखते हैं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल बिफोर। ठीक है, जैसे मान लो NaCl है तो NaCl का एक मॉलिक्यूल अगर सॉल्यूशन में डालूं, मतलब सॉल्वेंट में डालूंगा तो Na plus और क्या बनाएगा, Cl minus, तो एक के बदले में कितना बना देगा, दो। तो number of molecule after dissociation कितना हो जाएगा, टू, और पहले कितना था, एक, तो टू अपॉन वन क्या वैल्यू आ जाएगी, टू। लेकिन यहाँ पर अपन को वैल्यू पूछ रहा है इथेनोइक एसिड की बेंजीन। अब इथेनोइक एसिड जो होता है जैसे ही बेंजीन में जाता है तो वो एसोसिएशन शो करता है, एक डाइमर बना देता है। इसका मतलब अगर पहले मॉलिक्यूल टू थे तो बाद में कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, क्योंकि दो मिलकर तो एक बना लेंगे, तो वन अपॉन टू वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है what happen when a raw mango placed in concentrated salt solution. ये वही क्वेश्चन है जैसे कि अपन को ब्लड सेल के लिए पूछा गया। अगर एक रॉ मैंगो को सॉल्ट सॉल्यूशन जो कि हाइपरटोनिक है उसमें पुट करेंगे तो अंदर से लिक्विड बाहर चला जाएगा, इसका मतलब एक्सोऑस्मोसिस होगा, वो सिकुड़ जाएगा और उससे पिकल्स वगैरह भी बनाने में इस्तेमाल ले सकते हैं। नेक्स्ट लेते हैं बोर्ड एग्जाम 2017 का क्वेश्चन क्या है, due to low concentration of oxygen in blood climber become weak and unable to think clear clearly. अब वो कह रहा है कि इस कंडीशन का नाम बताओ और इसका कारण बताओ। तो कंडीशन का नाम है एनोक्सिया। क्या है, एनोक्सिया। और ऐसा क्यों होता है, एट द हाई एल्टीट्यूड जो पार्शियल प्रेशर होगा ऑक्सीजन का वो क्या होगा, कम होगा ग्राउंड लेवल से, और इसकी वजह से लो कंसंट्रेशन होने लगता है ब्लड और टिश्यू में, और इस लो कंसंट्रेशन की वजह से जो एनर्जी जनरेट नहीं हो पाती तो क्लाइंबर्स जो होते हैं वीक फील करते हैं और अच्छे से सोच नहीं पाते, और क्योंकि ऑक्सीजन कम हो रही है इसलिए इसे कहते हैं एनॉक्सिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने 30 ग्राम इथेनोइक एसिड दे रखा है, 100 ग्राम वाटर दे रखा है और मोलेलिटी निकालनी है। एकदम सिंपल सा है, मोलेलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, ऊपर मोल रखेंगे, नीचे मास ऑफ सॉल्वेंट रखेंगे। अब जैसे कि क्वेश्चन में मास ऑफ सॉल्वेंट ग्राम में दे रखा है तो आपको किससे मल्टीप्लाई करना है, 1000 से। तो सबसे पहला काम है अपन को मोल निकालना। मोल कैसे निकालेंगे, जो क्वेश्चन में सॉल्यूट का मास दे रखा है उसे मोलर मास से डिवाइड करेंगे। अब अपने मोलर मास निकालने के लिए इथेनोइक एसिड का फॉर्मूला पता होना चाहिए। क्या होता है, C H three C O H. Carbon कितने हैं, 2, और एक कार्बन का मास कितना होता है 12, तो कितना हो जाएगा 24, ठीक है। हाइड्रोजन कितने हैं टोटल 4, ठीक है, और एक का होता है 1, तो ये हो गया 4। ऑक्सीजन कितने हैं 2, और एक का होता है 16, तो कितना हो जाएगा 32। अगर इन सबको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा 60। तो 60 ग्राम पर मोल मोलर मास आ गया, और मास कितना दे रखा था 30, तो 30 अपॉन 60 करेंगे तो मोल आ गया। तो ऊपर पुट कर दिए मोल 1000 और मास ऑफ सॉल्वेंट 100 दे रखा था। इन सबको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा आंसर 5। तो 5 मोल पर केजी या 5 स्मॉल एम भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट अपन लेते हैं बोर्ड एग्जाम 2017 के सप्लीमेंट्री का क्वेश्चन। क्वेश्चन था कि write the definition of Henry law. Henry law लिखना है कि हेनरी लॉ क्या होता है। तो हेनरी लॉ क्या होता है, the partial pressure of gas in vapour pressure is proportional to the mole fraction of gas of solution. Basically Henry law ये बताता है कि जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है गैस की सॉल्युबिलिटी जो होती है वो बढ़ती जाती है, ठीक है। तो P equal to K H X, जहाँ के एच क्या है, हेनरी कांस्टेंट। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, हेनरी लॉ की सिग्निफिकेंस क्या है, ये ये बताता है कि गैस की सॉल्युबिलिटी किसी लिक्विड के अंदर प्रेशर से कैसे अफेक्ट होगी। तो अपन को क्या पता है कि जैसे जैसे प्रेशर बढ़ाएंगे गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ती है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, 31 gram of ethylene alcohol is mixed in 500 gram of water, determine the value. किस किस की निकालनी है, फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन की, फ्रीजिंग पॉइंट सॉल्यूशन की, के, ठीक है, के एफ की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है अपन को, और मोलर मास भी क्वेश्चन में दे रखा है इथाइलिन ग्लाइकॉल का, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर भी दे रखा है, नहीं दे रखा होता तो अपन को पता है जीरो होता है, ठीक है। अब देखो जैसा ये क्वेश्चन है हूबहू क्वेश्चन किस पे बन सकता है, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट पे भी बन सकता है। तो आप जब क्वेश्चन करें तो उसका पैटर्न समझे तो आपको बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन करने का फायदा होगा। तो देखो सबसे पहले अपन डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का फॉर्मूला लिखते हैं, और फॉर्मूला है K F into M. K F अपन को क्वेश्चन में दे रखा है, एम नहीं दे रखा है। एम क्या होती है, मोलेलिटी। तो पहले मोलेलिटी निकालेंगे। मोलेलिटी निकालने के लिए इथाइलिन ग्लाइकॉल का अपन को क्या पता होना चाहिए, मोल। क्वेश्चन में उसका मास और मोलर मास दोनों दे रखे हैं।
डिवाइड करेंगे तो मोल आ जाएंगे। फिर मोलिलिटी के फॉर्मूले में ऊपर मोल पुट कर देंगे, थाउजेंड पुट कर देंगे और क्वेश्चन में अपन को वॉल्यूम भी दे रखा है, तो इससे मोलिलिटी निकल गई। अब अपन पुट करेंगे फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन के फॉर्मूले में, जो कि है delta T F equal to K F into M. K F की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है, एम अपन ने अभी निकाला था, वो पुट कर देंगे। तो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट आ जाएगा 1.86। अब फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन निकालना है तो अपन को डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का फॉर्मूला लिख देंगे। Delta T F equal to क्या होगा, T naught F minus T F. T naught F question में दे रखा है और डेल्टा टी एफ अपन निकाल चुके हैं, इससे टी एफ निकल जाएगा 271.14 केल्विन। ठीक है, नेक्स्ट अपन लेते हैं बोर्ड एग्जाम 2018 का क्वेश्चन है कि ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है। तो देखो ऑस्मोटिक प्रेशर अपनी बुक में ये डायग्राम है, इस तरफ अपन ने ले रखा है सॉल्यूशन और इस तरफ ले रखा है सॉल्वेंट। जब अपन ऐसे पुट करते हैं तो सॉल्वेंट क्या होता है, एसपीएम के थ्रू कहाँ जाने लगता है, सॉल्यूशन साइड में जाने लगता है। इस प्रोसेस को कहते हैं ऑस्मोसिस। क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस। अब मुझे इस तरफ एक ऐसा प्रेशर लगाना है जो इस फ्लो को रोक दे, तो जो इस फ्लो को रोक देगा उसे अपन कहेंगे ऑस्मोटिक प्रेशर। दोनों ही तरफ P A T M P A T M क्यों लग रहा है, क्योंकि दोनों तरफ एटमॉस्फेयर का तो प्रेशर लगेगा ही। जो अपन एडिशनल एक्सेस प्रेशर लगा रहे हैं वो भी किस साइड में, सॉल्यूशन साइड में, जिससे कि ये फ्लो रुक जाए, उसे ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। तो क्या है, it is excess pressure that must applied, वो भी किस साइड में, सॉल्यूशन, टू प्रिवेंट ऑस्मोसिस, या फिर अपन कहते हैं to stop the passage of solvent molecule through SPM, उसे अपन क्या कहेंगे, ऑस्मोटिक प्रेशर कहेंगे। नेक्स्ट आगे एक दे रखा है कि generally solubility of gas in liquid decrease with increase in temperature. तो देखो solubility of gas in liquid दो चीज़ों से अपन को याद रखनी है, एक टेम्परेचर से क्या फैक्टर होता है और एक प्रेशर का। तो प्रेशर पे क्या इफेक्ट होता है वो तो हेनरी लॉ समझाता है कि प्रेशर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी जो होती है बढ़ती है, और टेम्परेचर का इफेक्ट इस पॉइंट पे डिपेंड करता है कि जब भी आप गैस को लिक्विड में घोलोगे तो ये एक प्रोसेस एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है, एक्सोथर्मिक। और यही वजह है अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी घट जाएगी, टेम्परेचर घटाओगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी। यही वजह है कि कोल्ड ड्रिंक्स के अंदर CO2 की सॉल्युबिलिटी बढ़ाने के लिए अपन क्या करते हैं, प्रेशर तो लेते हैं ज़्यादा और टेम्परेचर लेते हैं कम। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है, solubility of gas in liquid is always an exothermic process, due to it when we increase temperature solubility decrease. Next है how many gram of NaCl is required to make 200 ml of aqueous solution, और ये मास वॉल्यूम परसेंटेज दे रखा है। कैसे पता चला, ऊपर W लिखा हुआ है नीचे V दे रखा है। तो मास वॉल्यूम परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, मास ऑफ NaCl जो कि सॉल्यूट है और वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन पुट कर देंगे। अब अपन को मास ऑफ NaCl निकालना है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। ये दे रखा है 5% और ये दे रखा है 200, मल्टीप्लाई करेंगे तो 1000 ग्राम आ जाएगा।
नेक्स्ट अपने है 2018 बोर्ड एग्जाम के सप्लीमेंट्री के क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि एजियोट्रॉपिक मिक्सचर क्या होता है समझाइए। तो ये अभी अपन ने पढ़ा भी था। एजियोट्रॉपिक मिक्सचर क्या होता है, ऐसा मिक्सचर होता है जिसके मिक्स करने के बाद वो एक ही टेम्परेचर पे बॉईल होता है। तो binary mixture having same composition in liquid and vapour pressure, मतलब जब मिक्स हो रखे को आप गर्म करोगे तो जो वेपर बनेगी उसमें भी वही परसेंटेज होगा जो कि अपने लिक्विड में था, तो बेसिकली फर्क ही नहीं पड़ रहा। And boil at constant temperature, और कांस्टेंट टेम्परेचर पे बॉयल होंगे, ऐसे मिक्सचर को एजियोट्रॉपिक मिक्सचर कहते हैं। In such case it is not possible to separate the component by fractional distillation. अब एजियोट्रॉपिक मिक्सचर के एग्जाम्पल भी याद करते हैं। बस इतना याद रखो कि जब एग्जाम्पल याद रखो तो उनके परसेंटेज भी याद रखने हैं। इथेनॉल प्लस वाटर, इथेनॉल कितना लेंगे 95%, वाटर कितना लेंगे 5%, तब ये एक एजियोट्रॉपिक मिक्सचर होगा। और ये कैसा एजियोट्रॉपिक मिक्सचर होगा, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, मतलब ये आ, कम टेम्परेचर पर क्या होंगे, बॉईल होंगे ओरिजिनल टेम्परेचर से। और नाइट्रिक एसिड और वाटर, जिसमें नाइट्रिक एसिड 68% हो, वाटर 32% हो, वो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है अपने arrange following solution in equimolar concentration ascending order of boiling point. तो अगेन ये अपने पता हो तो अभी अपन ने एक NaCl और शुगर का किया था, और अपन ने आंसर किसके बेसिस पर देते हैं कि किसमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल ज़्यादा होते हैं। तो NaCl dissociate होकर दो मॉलिक्यूल बनाएगा, AlCl3 जो होगा वो चार बना लेगा, MgCl2 जो होगा वो तीन बनाएगा। ऐसा क्यों? AlCl3 Al plus three और तीन Cl minus, तो टोटल कितना हो गया, एक ये और तीन ये, चार हो गए। यूरिया डिसोसिएट ही नहीं होता तो वो एक का एक ही रहेगा। अब सबसे ज़्यादा सबसे कम किसके हैं, यूरिया के, तो सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट यूरिया का, उसके बाद NaCl का नंबर आएगा, उसके बाद MgCl2 का। सबसे ज़्यादा नंबर किसके थे, AlCl3 के। Next 22 gram of oxalic acid is dissolved in 100 ml solution. 22 gram oxalic acid है, उसे 100 ml solution में डिसॉल्व कर रखा है। If the density of solution दे रखी है then find the mass percentage of oxalic acid. तो देखो मास परसेंटेज निकालने के लिए अपन को क्या पता होना चाहिए, ऊपर मास ऑफ सॉल्यूट लिखेंगे, नीचे मास ऑफ सॉल्यूशन लिखेंगे। मास ऑफ सॉल्यूट क्वेश्चन में दे रखा है 22 ग्राम, तो वो तो लिख देंगे, लेकिन मास ऑफ सॉल्यूशन देने की बजाय उसने वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दे दिया, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दे दिया तो मास ऑफ सॉल्यूशन निकालेंगे, किससे निकालेंगे, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी से। वॉल्यूम कितना है 100 और डेंसिटी दे रखी है 1.1, तो कितना आ जाएगा मास ऑफ सॉल्यूशन 110। एक बार ये निकल गया, उसके बाद तो आपको ऊपर मास ऑफ सॉल्यूट पुट करना है, नीचे मास ऑफ सॉल्यूशन पुट करना है और 1000 से मल्टीप्लाई करा देंगे तो आंसर आ जाएगा। जब भी मास परसेंटेज निकालो तो पीछे W by W percentage लिखो, मास वॉल्यूम परसेंटेज निकालो तो W by V percentage लिखो, वॉल्यूम परसेंटेज निकालो तो V by V percentage लिखो, ठीक है।
नेक्स्ट आगे लेते हैं 2019 के क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन है पहला, write the definition of azeotropic mixture, क्योंकि मैं ये करवा चुका हूं, मैंने वापस इधर आंसर नहीं लिखा। सेकंड क्वेश्चन है कि 0.05 solution K four F E C N six at 300 kelvin 92% dissociate होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर निकालना है। अब देखो जनरली तो ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला होता है pi equal to C R T, लेकिन जब भी एसोसिएशन और डिसोसिएशन हो तो अपन लगा देंगे आई सी आर टी। क्या लिख देंगे, आई सी आर टी। और आई क्या होता है, want of factor. Want of factor अपन वैसे तो निकाल सकते हैं डायरेक्ट फॉर्मूले से कि भाई एसोसिएशन और डिसोसिएशन के बाद कितने मॉलिक्यूल है और पहले कितने थे, लेकिन यहाँ क्वेश्चन में वो देने की बजाय ये दिया कि 92% डिसोसिएट होता है, तो पहले अपन आई निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, देखो K four F E C N six को आप डिसोसिएट कराओ तो क्या बनेगा, देखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में सिर्फ बार वाला आयन डिसोसिएट होता है, तो चार के था तो फोर के प्लस और इसके ऊपर क्या आ जाएगा, इस पूरे के ऊपर माइनस फोर। पहले इसका एक मॉलिक्यूल मानते हैं तो इसका तो कुछ होगा नहीं क्योंकि डिसोसिएशन स्टार्ट में तो होता नहीं। फिर मान लेते हैं इसमें से अल्फा डिसोसिएट हो रहा है तो ये कितना बनेगा, फोर अल्फा। ऐसा क्यों, क्योंकि इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना था, फोर, और ये सिर्फ बनेगा अल्फा। ऐसा क्यों, क्योंकि इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, वन। ठीक है, फिर अपन आई का फॉर्मूला निकालते हैं। आई का क्या फॉर्मूला था कि एसोसिएशन और डिसोसिएशन के बाद टोटल मॉलिक्यूल कितने हैं, तो इन सबको ऐड कर दो, ये ऊपर रख दिया, और पहले कितने थे तो इन सबको ऐड कर दो, one plus zero plus one, one हो जाएगा। इससे ये कट जाएगा तो I equal to one plus four alpha आ गया। अब अल्फा की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है, क्या कह रहा है वो 92% डिसोसिएट हो रहा है। 92% बोले तो 92 अपॉन हंड्रेड कितना हो जाएगा, 0.92, ये 0.92 पुट कर दिया, आई की वैल्यू आ गई। एक बार आई की वैल्यू आ गई फिर तो क्वेश्चन बहुत आसान है, pi equal to I C R T, I की वैल्यू दे रखी है, सी की वैल्यू दे रखी है, आर की वैल्यू दे रखी है और टी की वैल्यू दे रखी है, तो ऑस्मोटिक प्रेशर निकल जाएगा। नेक्स्ट है बोर्ड एग्जाम 2020। पहला है ऑस्मोसिस की डेफिनेशन। तो ऑस्मोसिस की डेफिनेशन क्या होती है, flow of solvent molecule from pure solvent to solution through SPM, उसे क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। दूसरा अपने है दूसरा अपने है कि calculate the osmotic pressure of 0.01 m solution of urea at 27 degree temperature. देखो ये मैंने पहले भी बोला था ऑस्मोटिक प्रेशर का, देखो कितनी बार क्वेश्चन आया सी आर टी। अब इस वाले क्वेश्चन में सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है, कंसंट्रेशन आपको दे रखी है, आर की वैल्यू भी दे रखी है, लेकिन टेम्परेचर जो दे रखा है वो सेंटीग्रेड में दे रखा है, आपको उसे केल्विन में बदल देना और फिर बस पुट कर दो, आंसर आ जाएंगे।
नेक्स्ट है बोर्ड एग्जाम 2020 सप्लीमेंट्री, राउल्ट्स लॉ पूछा हुआ है। देखो एक्चुअल में यहाँ पर राउल्ट्स लॉ की बजाय क्वेश्चन आया था डिफ्यूजन, और डिफ्यूजन की डेफिनेशन मतलब बीच में सिलेबस में थोड़ा चेंजेस था, डिफ्यूजन की डेफिनेशन मुझे नहीं लगता आप पूछेंगे, तो मैंने ये क्वेश्चन चेंज कर दिया है, आपके यहाँ पे राउल्ट्स लॉ लिख दिया। राउल्ट्स लॉ एक अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है। क्या होता है, for a solution of volatile liquid the partial pressure of each component जो होता है उसके मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करता है। जैसे ए और बी से मिलकर एक सॉल्यूशन बनना है, अगर ए का पार्शियल प्रेशर निकालने को कहे तो ए के मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करेगा, बी का पार्शियल प्रेशर निकालने को कहे तो वो बी के मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करेगा। बोले तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। प्रोपोर्शनल का साइन हटाएंगे तो कांस्टेंट आ जाएगा पी नॉट ए, इधर हटाएंगे तो P naught B. Next question है अपने 250 ml of solution is prepared by dissolving 5.5 gram of oxalic acid in water. Calculate the mass percentage of oxalic acid अपन को निकालना है और डेंसिटी दे रखी है। सेम क्वेश्चन है जो अभी अपन ने थोड़ी देर पहले किया था। मास ऑफ सॉल्यूट दे रखा है, नीचे मास ऑफ सॉल्यूशन की जगह वॉल्यूम दे रखा है, तो अपन मास ऑफ सॉल्यूशन निकाल देंगे V into D करके और फिर पुट कर देंगे और आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है अपने 2021। ठीक है, देखो 2021 में कोरोना की वजह से कोई एग्जाम नहीं हुए, तो कोई क्वेश्चंस नहीं है, ना कोई बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन ना सप्लीमेंट्री के एग्जाम। नेक्स्ट है board 2022, explain the reason for exhibiting negative deviation from Raoult's law by solution chloroform and acetone. तो देखो ये है एसीटोन और ये है क्लोरोफॉर्म। अब इन दोनों के बीच में क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाता है। जब एसीटोन एसीटोन का ही प्योर मतलब जो एक टेस्ट ट्यूब में मान लो सिर्फ एसीटोन फिल कर रखा है, तो एसीटोन एसीटोन के बीच में कोई खास इंटरेक्शन नहीं है और क्लोरोफॉर्म क्लोरोफॉर्म के बीच में भी कोई खास इंटरेक्शन नहीं है। लेकिन जब दोनों को एक दूसरे के साथ मिक्स करते हैं तो उन दोनों के बीच में एक स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन होता है। कौन सा, हाइड्रोजन बॉन्ड। क्या बन जाता है, हाइड्रोजन बॉन्ड। यहाँ लिख देना ये कौन सा बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड। और हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से क्या होगा, acetone and chloroform form hydrogen bond, so intermolecular interaction become more strong than actual. और इसकी वजह से जो वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर होगा वो कम होगा, डेल्टा एच मिक्सचर होगा वो भी कम होगा, वेपर प्रेशर भी कम होगा। इसका मतलब वो कौन सा डेविएशन शो करेंगे, नेगेटिव डेविएशन शो करेंगे। नेक्स्ट है calculate the molarity of 250 ml solution formed by dissolving 5 gram of NaOH। एकदम सिंपल सा है, मोलरिटी अपन थर्ड टाइम ये निकाल रहे हैं। ऊपर मोल निकालना होता है, फिर वॉल्यूम पुट करेंगे, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। मोल कैसे निकालेंगे, मास अपॉन मोलर मास से।
नेक्स्ट है 1.25 gram of protein present in 300 ml aqueous solution, the osmotic pressure of solution दे रखा है, मोलर मास निकालने को कह रहा है, ये भी अपन ने कर रखा है। सेम फॉर्मूला लगाया था pi equal to C R T, फिर पाई की जगह एन अपॉन we किया, फिर ये फॉर्मूला लगाया। वहाँ स्टार्ट में मैंने यहाँ पर टू टू लिखा था, आप चाहो तो यहाँ टू टू की जगह क्या लिख सकते हो, सॉरी बी बी की जगह वहाँ पर क्योंकि टू टू लिखा हुआ था तो अपन यहाँ पर भी टू टू ही लिख लेते हैं, ठीक है। उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सबस्क्रिप्ट से आप बस पता होना चाहिए आपको, ठीक है। एक ही लिख देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। और सेम क्वेश्चन है तो सेम तरीके से अपना आंसर भी आ जाएगा। नेक्स्ट है बोर्ड एग्जाम 2023। बोर्ड एग्जाम 2023 में अपना क्वेश्चन आया था कि 35% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम सॉल्यूशन है इथाइलिन ग्लाइकॉल का, और वो व्हीकल में कूलिंग इंजन के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस क्वेश्चन में भी एक आ, मतलब आंसर है और एक और क्वेश्चन छुपा हुआ है। कभी कभी पूछते हैं कि कूलिंग ऑफ इंजन के लिए कूलेंट के फॉर्म में किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे, याद रखना 35% सॉल्यूशन इथाइलिन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल करते हैं। अब ये कह रहा है वाटर बताओ कितना इस्तेमाल करेंगे, वो भी मिलीलीटर में या मिलीमीटर कर दिया, मिलीलीटर में निकालना है, ठीक है, एमएल में। तो 35% का क्या मतलब है, 35 ml तो होगा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट और 100 ml क्या होगा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा, इसमें से माइनस कर दो 65 ml। नेक्स्ट है write the definition of osmosis. Osmosis की डेफिनेशन मैं पहले लिखवा चुका हूँ। Write the name of method used in desalination of sea water. तो देखो ओशन के पानी को डीसैलाइनेशन करने के लिए रिवर्स ऑस्मोसिस का इस्तेमाल किया जाता है। अभी अपन ने ऑस्मोटिक प्रेशर का जब कंसेप्ट किया था तो मैंने क्या बोला था कि यहाँ पर सॉल्वेंट है मान लो और यहाँ पर सॉल्यूशन है, तो सॉल्वेंट से सॉल्यूशन साइड में जाता है। अगर मैं यहाँ पर ऑस्मोटिक प्रेशर लगाऊं तो ये फ्लो रुक जाएगा। अब अपन को क्या करना है, प्रेशर ऑस्मोटिक प्रेशर से भी ज़्यादा लगाना है, तो पानी इधर से इधर आने लग जाएगा, ऑस्मोसिस का उल्टा हो जाएगा। इसे कहते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस। और रिवर्स ऑस्मोसिस से मैं डीसैलाइनेशन कर सकता हूँ। ये डायग्राम भी आप याद रखें। इसके साथ अपने 11 ईयर्स के बोले तो 2013 से लेकर 2023 तक के बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन होते हैं चैप्टर नंबर 1 के। इसी तरह से अपन सारे चैप्टर के करने वाले हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अच्छे से इन सारे क्वेश्चन को रिवाइज कीजिए, खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.